Hello everyone, welcome to my channel Learn With Fayeja. आज हम एक्ने के बारे में सीखेंगे। एक्ने यानी कि कील, मुहासे और पिंपल्स। ये जो एक्ने हो रहे हैं वो बढ़ती एज में सभी को होते हैं, बच्चों से लेके एडल्ट तक, फीमेल्स हैं, मेल्स हैं, तो सबको ये एक्ने और पिंपल्स की ये जो प्रॉब्लम है वो होती रहती है। तो आज हम इसकी बेसिक ट्रीटमेंट सीखेंगे, कॉजेस सीखेंगे, किसके कारण हो रहे हैं, क्या डायग्नोसिस ले सकते हैं, तो उसके बारे में आज का हमारा डिटेल वीडियो रहेगा। तो आप लास्ट तक बने रहिए, जिससे कि आपको एक्ने के बारे में सारी जो ट्रीटमेंट है वो पता चल सकती है। तो चलिए देखते हैं कि आज हम क्या-क्या सीखेंगे। बेसिक ऑफ प्रॉब्लम यानी कि एक्ने की ये जो प्रॉब्लम है उसके बारे में हम बेसिक डिटेल सीखेंगे। कौन-कौन से कॉजेज़ है, सिम्टम्स क्या है एक्ने के, डायग्नोसिस कैसे ले सकते हैं और ट्रीटमेंट कौन-कौन से ले सकते हैं। तो ये जो सारे चैप्टर्स हैं उसके बारे में हम आज डिटेल में स्टडी करेंगे। तो चलिए बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि एक्ने की ये जो प्रॉब्लम है, एक्ने यानी कि पिंपल्स, और उसे हम मुहासे भी कह सकते हैं। अब ये जो मुहासे या पिटिका, उसे हम पिटिका भी कहते हैं। तो ये जो एक्ने है, पिंपल्स है, त्वचा की एक ऐसी स्थिति है जो सफ़ेद, काले और जलने वाले दाग के रूप में दिखते हैं। अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं तो ये जो स्पॉट्स आ जाते हैं यहाँ पे, ये है, यहाँ पे ये एक्ने होने के बाद ये जो स्पॉट्स रह जाते हैं उसे हम एक्ने, पिंपल्स, पिटिका कहते हैं, जो कि एक स्पॉट्स छोड़ जाते हैं। चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से सिम्टम्स है उसके। पेप्यूल्स यानी कि स्मॉल रेड बम्प्स, अगर आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो ये जो है छोटे-छोटे ये बम्प्स है, ये बम्प्स के स्वरूप में जो आ रहे हैं बाहर उसे हम पेप्यूल्स कहते हैं। Small red bumps containing white और येलो पस। आपको जब भी पिंपल्स हो रहा है तब उस पिंपल्स में वाइट और येलो पस होता है, जो कि वो पक जाता है, उसके बाद उसमें से येलो पस या फिर वाइट पस बाहर आता है। Redness around the skin eruptions, यानी कि ये जो पस आ रही है उसके कारण वो जो पक जाता है बम्प्स, उसके अराउंड आपको रेडनेस दिखेगी। स्कैरिंग ऑफ द स्किन, यानी कि ये जो स्किन दिख रही है आपको, ये जो पूरा पोर्शन दिख रहा है वो आपको स्कैरी दिख रहा है, है ना। तो उसके कारण आपकी जो स्किन है वो थोड़ी डल दिखने लगेगी।
वाइट हेड्स आ सकते हैं, ब्लैक हेड्स आ सकते हैं। तो ये जो सारे हैं वो एक्ने के सिम्टम्स हैं। अब कॉजेज़ के बारे में सीखें कि कौन कौन सी कॉजेज़ है जिसके कारण आपको एक्ने हो सकता है। एक्सेस ऑयल यानी कि सीबम प्रोडक्शंस। अब सीबम का प्रोडक्शन कैसे होगा? हमने स्किन की एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी देखी थी, जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और ऊपर आई बटन पे भी है, तो आप वहाँ से स्किन की एनाटॉमी सीख सकते हैं, जिसके कि आपको पता चलेगा कि ये जो सीबम है वो कहाँ से सिक्रेट हो रहा है। तो अब सीखते हैं कि स्किन के अंदर एक ऑयल ग्लैंड होती है यानी कि सेबेसियस ग्लैंड। वो सेबेसियस ग्लैंड हेयर के साथ अटैच होती है, तो उसके कारण सीबम का प्रोडक्शन होता है। Hair follicle block by oil and dead skin cells. अब ये जो हेयर फॉलिकल होता है, हेयर फॉलिकल के साथ सेबेसियस ग्लैंड होती है। अब हेयर फॉलिकल का जो पोर्स है वो क्या हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है। इस ब्लॉक होने के कारण जो डेड स्किन सेल्स है वो अंदर ही अंदर रहते हैं, बाहर नहीं आ पा रहे हैं। अगर वो बाहर नहीं आ पा रहे हैं तो वो अंदर ही अंदर ग्रो होंगे। ग्रो होने के बाद वो एक्ने यानी कि pimple, मुहासे के रूप में बाहर आ सकते हैं, जिसे हम पिंपल्स कह सकते हैं, एक्ने कह सकते हैं। अगर आपको कोई बैक्टीरियल इफेक्ट है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो उसके कारण भी होगा। अगर आपको इन्फ्लेमेशन हुआ है किसी जगह पे तो उसके कारण भी हो सकता है। अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं तो आपको अगर आ, कोई एज के बाद यानी कि 18 के बाद, 15 के बाद हार्मोनल चेंजेस है तो उसके बाद भी आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम हो सकती है। मेंस्ट्रुएशन जब भी स्टार्ट होने वाली होती है तब भी आपको पिंपल्स हो सकता है। अगर आप इमोशनल स्ट्रेस में हैं या फिर आपको जेनेटिकली प्रीवियस जो आपकी हिस्ट्री है यानी कि आपके जो जनरेशन है उस जनरेशन में भी आपको जेनेटिकली पिंपल्स आ सकते हैं। अगर आपको जीआईटी यानी कि गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट जो है उस पर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप आ, वो भी देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके। तो आ, ये जो डिजीज़ है उसे भी आपको हो सकता है। अगर आपकी जो ऑयल ग्लैंड है वो ओवर रिएक्टिव यानी कि आपको ऑयल की प्रॉब्लम है, जो फेस पे जो बॉडी पे जो ऑयल एक्सेसिव ऑयल आ सकता है, यानी कि आपकी जो ऑयली स्किन है उसके कारण भी आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम हो सकती है, जिससे कि आपको प्रॉपर जो ट्रीटमेंट है वो लेनी चाहिए। अगर आप जीआई इंडेक्स फूड ले रहे हैं हाई तो उससे भी हो सकता है। एंड सर्टेन मेडिकेशंस कि किसी मेडिकेशन के कोई साइड इफ़ेक्ट्स है तो उसके कारण भी आपको ये एक्ने की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जो सारे हैं वो कॉजेस है उसके।
वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारा एक ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का कोर्स है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप वहाँ से जाके डायरेक्टली हमारा जो STUDY MATERIAL है वो एक्सेस कर सकते हैं। वहाँ पे ऐसे ही बहुत सारी VIDEO LECTURES है, स्टडी मटेरियल्स है, तो वो आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं या फिर आप हमारा जो कोर्स है वो भी परचेस कर सकते हैं। नाउ अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि एक्ने की कौन-कौन सी डायग्नोसिस है, किससे पता चलेगा कि आपको ये जो प्रॉब्लम है वो जेनेटिकली है या फिर हार्मोनल चेंजेस है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी डायग्नोसिस है। ब्लड टेस्ट करवाना पड़ता है, यूरिन टेस्ट हो सकता है, स्किन एलर्जी टेस्ट यानी कि अगर आपको कोई एलर्जी है कि जिसके कारण आपको एक्ने या फिर पिंपल्स हो सकते हैं तो वो उससे पता चल सकता है। बायोप्सी टेस्ट, बायोप्सी टेस्ट में क्या होता है, स्किन का स्मॉल अमाउंट में पोर्शन कट करके वो टेस्ट करते हैं, उसे हम स्किन बायोप्सी कहते हैं। फिजिकल चेकअप हो सकता है कि फिजिकल एग्जामिनेशन से पता चले आपको कितने टाइम में आ, किसके कारण, या फिर आप कोई फूड ले रहे हैं या फिर आपको कोई एलर्जी है, हार्मोनल चेंजेस है, तो उससे पता चल सकता है। मेडिकल हिस्ट्री चेक करते हैं कि आपको सर्टेन कोई कैसी मेडिकेशन है जिसके कारण आपको पिंपल्स हो सकते हैं, एक्ने हो सकते हैं। उसके बाद है साइन एंड सिम्टम्स बेस, तो आपके सिम्टम्स चेक करते हैं, साइंस चेक करते हैं कि आपको आ, किस तरह के पिंपल्स हो रहे हैं, कब पिंपल्स हो रहे हैं, आप कुछ ऐसा फूड ले रहे हैं तो उसके बेसिस पे पिंपल्स होते हैं। और ये जो साइन एंड सिम्टम्स है उसके अकॉर्डिंग आपको मेडिकेशन प्रोवाइड की जाती है। तो चलिए ट्रीटमेंट के बारे में सीखते हैं कि कौन-कौन सी ट्रीटमेंट है एक्ने की और कब ले सकते हैं। अगर आप यहाँ पे देखें तो रेटिनॉइड्स ले सकते हैं, एंटीबायोटिक्स, एजेलिक एसिड और सैलिसिलिक एसिड जो कि मार्केट में क्रीम जेल के स्वरूप में अवेलेबल है, dapsone five percent gel, isotretinoin, berberis aquifolium gel, S B L wipe clear acne lotion. तो ये जो सारी है वो उसकी ट्रीटमेंट है। अभी आप यहाँ पे देखें कि यहाँ पे है drugs that contain retinoic acid और ट्रेटिनोइन। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं रेटिनो ए जो कि zero point zero twenty five percent में अवेलेबल है, उसमें ट्रेटिनोइन है, एडापेलिन एंड ताज़ारोटिन। तो ये जो सारी है वो एक्ने की ड्रग्स हैं। अब यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे ट्रेटिनोइन क्रीम यूएसपी की है, उसका जो ब्रांड नेम है वो ट्रेटिन यानी कि zero point zero twenty five percent cream में अवेलेबल है। एडेलेपिन तो वो है जेल के स्वरूप में, जो कि ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट अवेलेबल है गैल्डर्मा की। उसके बाद है tazarotene gel zero point zero five percent weight by weight के स्वरूप में है। टेजरेट जेल नाम है उसका, जो कि ग्लैनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है उसे। और उसकी दूसरी क्रीम भी है, यहाँ पे जेल है और ये क्रीम है, तो दोनों ही ग्लैनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी बनाती है उसे। तो जो जेल है वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट में अवेलेबल है एंड जो क्रीम है वो ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट में अवेलेबल है। अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे तो दूसरी भी एंटीबायोटिक्स है टॉपिकल, जो कि क्लिंडामाइसिन विथ बेंजोइल पेरोक्साइड, यहाँ पे देख रहे हैं आप क्लिंडामाइसिन विथ बेंजोइल पेरोक्साइड, जो कि अजंता फार्मास्यूटिकल बनाती है। उसका जो ब्रांड नेम है वो पेरोक्लिन है फाइव परसेंट। उसके बाद है एरिथ्रोमाइसिन विथ बेंजाइल पेरोक्साइड, तो वो भी टॉपिकल जेल है, वो सैंडॉक्स बनाती है। तो ये जो मेडिकेशन है टॉपिकल एंटीबायोटिक्स वो भी आप ले सकते हैं। देन ओरल बायोटिक्स में आती है मिनोसाइक्लिन और डॉक्सीसाइक्लिन, एरिथ्रोमाइसिन और एजिथ्रोमाइसिन। अब मिनोसाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड है तो वो यूएसपी की है, यानी कि उसका जो ब्रांड नेम है वो मिनोज हंड्रेड है। रैनबैक्सी बनाती है उसे, जो कि आप हंड्रेड एम जी दिन में एक बार या फिर दो बार ओरली ले सकते हैं। डॉक्सीसाइक्लिन की कैप्सूल्स आती है, आईपी के अकॉर्डिंग हंड्रेड एम जी बनाया जाता है, तो आप टू हंड्रेड एम जी दिन में एक बार या फिर दो बार ले सकते हैं। एजिथ्रोमाइसिन जो फाइव हंड्रेड एम जी टेबलेट है, एजिसिप फाइव हंड्रेड जो कि सिप्ला बनाती है, तो दिन में आपको एक बार ये जो टेबलेट है वो लेनी होती है। एंड एरिथ्रोमाइसिन स्टीरिड टेबलेट जो कि फाइव हंड्रेड एम जी है, जो कि एबॉट कंपनी बनाती है, तो वो भी आप दिन में एक बार ले सकते हैं। उसके बाद है एजिडम, यानी कि एजिलेक एसिड क्रीम ट्वेंटी परसेंट, तो वो आप लगा सकते हैं एक्ने पे दिन में दो बार। सैलिसिलिक ऑइंटमेंट आता है मार्केट में आईपी के according six percent weight by weight के स्वरूप में, जो कि डॉक्टर रेड्डी की जो कंपनी है, लेबोरेटरी है, वो बनाती है। सैलिसिलिक्स एस एफ सिक्स उसका जो ब्रांड नेम है। उसके बाद है एक्ने डेप जेल, जो कि सिप्ला बनाती है, उसमें डेप्सोन कंटेंट है। डेप्सोन एंड एडेपेलिन जेल, जो कि उसका ब्रांड नेम है एक्ने डेप प्लस, तो वो भी आप लगा सकते हैं।
उसके बाद है आइसोट्रेटिनोइन, वो विटामिन ए की डेरिवेटिव है जो कि उसकी मार्केट में कैप्सूल आती है, तो वो सिप्ला बनाती है, तो वो आप ले सकते हैं। It is use when other treatment not responding to patient. अगर पेशेंट को आगे की कोई भी ट्रीटमेंट रिस्पॉन्ड नहीं कर रही है तो उसके बाद ये एक कैप्सूल आती है, तो ये जो कैप्सूल है उसका जो कंटेंट है आइसोट्रेटिनोइन, तो वो आप ले सकते हैं। उसकी जो साइड इफ़ेक्ट है वो इन्फ्लेमेटरी बॉयल डिजीज़ हो सकते हैं आपको, डिप्रेशन और सीवियर बर्थ डिफेक्ट्स हो सकते हैं। तो ये जो है वो उसकी सारी ट्रीटमेंट है एक्ने की, तो आप ये ट्रीटमेंट ले सकते हैं। उसके बाद है बर्बेरिस एक्विफोलियम जेल, जो कि होम्योपैथिक मेडिसिन है, जो कि एस बी एल कंपनी बनाती है। एस बी एल का एक दूसरा लोशन भी आता है, वाइप क्लियर एक्ने लोशन, तो ये भी आप ले सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा, तो आप ये जो मेरा नीचे दिया हुआ वीडियो है वो आप ज़रूर से देखें। ऐसे ही डिजीज़ के बारे में अगर आपको स्टडी करनी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ड्रॉप करके आप मुझे बता सकते हैं कि आपको कौन से डिजीज़ के बारे में स्टडी करना है, जिससे कि मैं आपको उसका नॉलेज देती रहूँ। Thank you for watching my video.